कर्क राशि वालों, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस YouTube channel पर। दोस्तों, आप सभी को बता दें, आज के इस वीडियो में हम आप सभी को जो बात बताने वाले 101% सटीक होने वाला है। अगर हमारा एक भी शब्द झूठा निकले तो पूरे 50 लाख का इनाम दूंगा। लेकिन हमारा बस इतना साथ साथ है, वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखना और जो महत्वपूर्ण बात इस वीडियो में हम आप सभी को बताने वाले हैं उसे ध्यान से सुना और अपने जीवन में उपयोग करना। अगर आज शाम के 4:55 के बाद तुम करोड़पति नहीं बनोगे तो कह देना पूरे 50 लाख का जुर्माना दूंगा। जी हां दोस्तों, मेरा कहा आज तक गलत नहीं हुआ है और ना ही गलत होगा, लेकिन हमने जैसे जैसे आपको कहा है आपको वैसा ही करना है। और सबसे पहले बात, इस वीडियो को ध्यान से अंत तक देखना है दोस्तों। जो आज की इस वीडियो को अंत तक देखिएगा वही पाएगा, बाकी सब पछताएंगे। वीडियो शुरू करने से पहले जितने भी माता रानी के सच्चे भक्त हैं, प्यार भक्त हैं, वे सभी सर्वप्रथम वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा और नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में सच्चे मन सच्चे हृदय भाव से जय माता दी 3 बार लिख दीजिएगा। माता रानी का सीधा आशीर्वाद और प्यार आप सभी को प्राप्त होगा, आपके परिवार को प्राप्त होगा। अगर आपने यह बातें सुन ली और अपने जीवन में अपनाई तो यकीन मानिए, इस दुनिया में कोई भी व्यक्ति आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकेगा। आपके खिलाफ कोई भी शत्रु आपकी एक भी आंच नहीं बिगाड़ सकेगा। प्यारे दोस्तों, कई लोग आजकल जीवन में परेशानी और चिंताओं का सामना कर रहे हैं। पिछले कुछ वर्षों से उनके जीवन में लगातार समस्याएं और परेशानियां चल रही हैं। इस ज्योतिष कार्यक्रम में हम उन राशि से संबंधित 3 जानकारियां देंगे जो हर व्यक्ति के लिए जानना जरूरी है। अगर आपने यह बातें समझ ली तो फिर कभी भी आपको पीछे मुड़कर देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। किसी भी काम में सफलता प्राप्त करने में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। ज्योतिष कार्यक्रम शुरू करने से पहले मैं आपसे विनती करूंगा कि आप ज्योतिष कार्यक्रम को अंत तक देखें। इसमें जो महत्वपूर्ण पूर्ण बातें बताई गई हैं वे आपके लिए बेहद खास हैं। सर्वप्रथम मैं आपसे अनुरोध करूंगा कि ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में जय माता दी लिखें। इससे आपको गुरुजी का आशीर्वाद प्राप्त होगा। हमारे उच्च और कुशल गुरुजनों की मेहनत को सराह हुए एक लाइक जरूर करें ताकि उनका आत्मविश्वास बना रहे और वे आगे भी ऐसा महत्वपूर्ण ज्ञान आपके साथ साझा करते रहे। अब हम चर्चा करेंगे आपकी सबसे पहली गलती के बारे में। यह गलती वह है जो राशि के लोग अक्सर करते हैं और जिसकी वजह से उनके काम में बाधाएं आती हैं। अक्सर यह लोग सच्चे और ईमानदार होते हैं और उनके मन में किसी के लिए कोई बुराई नहीं होती। वे कभी भी किसी को नुकसान पहुंचाने या नीचा दिखाने का प्रयास नहीं करते। हालांकि आपको बता दें कि इस दुनिया में धोखा देने वाले लोग अक्सर वही होते हैं जिन पर आप सबसे ज्यादा भरोसा करते हैं।
अगर आपको भी कभी ऐसा एहसास हुआ है कि जिस व्यक्ति पर आपने ज्यादा भरोसा किया वही आपको धोखा दे रहा है, तो कृपया कमेंट में बताएं। कभी-कभी वही व्यक्ति आपकी सबसे बड़ी समस्या बन जाता है। ऐसे लोगों का साथ छोड़ना जरूरी हो जाता है जो सामने आपके साथ मिलते हैं, लेकिन पीठ पीछे आपके खिलाफ साजिशें रचते हैं। कई लोग आपके सामने मुस्कुराते हैं और मीठी-मीठी बातें करते हैं, लेकिन आपकी अनुपस्थिति में आपके खिलाफ षड्यंत्र करते हैं। इन लोगों पर भरोसा करना आपकी सबसे बड़ी गलती होती है। जब तक आप इन पर विश्वास करेंगे, यह लोग आपकी राह में कांटे डालते रहेंगे और आपके रास्ते में मुसीबतें पैदा करते रहेंगे। ऐसे लोगों से दूर रहना आपके लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है, वरना चाहे आप कितनी भी मेहनत करें या कितने भी प्रयास करें, सफलता प्राप्त करना मुश्किल हो जाएगा। यह लोग हमेशा आपके रास्ते में बाधाएं डालते रहे। अब दूसरी गलती की बात करें तो यह होती है जल्दी सफलता की उम्मीद रखना। इस राशि के लोग अक्सर सब्र नहीं रखते। एक बार जब यह लोग किसी काम को करने का मन बना लेते हैं तो तुरंत ही सफलता की आशा रखते हैं। अगर उन्हें जल्दी सफलता नहीं मिलती तो यह निराश हो जाते हैं और काम छोड़ देते हैं। सफलता के पीछे भागना सही है, लेकिन आप जल्दी नतीजे की उम्मीद करते हैं। आप जानते हैं कि इस राशि के लोगों को जीवन में आसानी से कुछ भी नहीं मिलता। अगर आपको कभी आसानी से कुछ मिला हो तो जरूर बताएं, लेकिन सामान्यतः इस राशि के लोगों को कुछ भी आसानी से प्राप्त नहीं होता। जब लोग जल्दी सफलता नहीं पाते तो वे निराश हो जाते हैं। अपने बड़े सपनों को जल्दी पूरा करने की चाहत में लोग हताश हो जाते हैं और यही आपकी दूसरी बड़ी गलती होती है। जब आपको जल्दी सफलता नहीं मिलती तो आप नकारात्मकता में खो जाते हैं और मायूस हो प्रयास करना छोड़ देते हैं। यही आपकी दूसरी सबसे बड़ी गलती होती है, जिससे आपकी कमजोरियों का पता लगने लगता है और लोग आपकी अच्छाई का फायदा उठाने लगते हैं। इस गलती को सुधारना बेहद जरूरी है ताकि लोग आपकी कमजोरी का फायदा ना उठा सके। तीसरी सबसे बड़ी गलती यह होती है कि आप हर व्यक्ति पर जल्दी से भरोसा कर लेते हैं। यह एक अच्छी आदत हो सकती है, लेकिन इस दुनिया में बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो आपकी कमजोरी का फायदा उठाना जानते हैं। यह लोग आपके सामने संकट का ढोंग करते हैं और आपकी मदद प्राप्त करने के लिए आपकी संवेदनशीलता का लाभ उठाते हैं। आप बहुत सीधे होते हैं और किसी को भी संकट में नहीं देख सकते, यहां तक कि अपने दुश्मन को भी आप उसकी मदद करने के लिए दौड़ पड़ते हैं। हालांकि किसी की मदद करना गलत नहीं है, लेकिन बिना सोचे समझे और बिना जानकारी के किसी व्यक्ति पर पूरी तरह से भरोसा करना आपको बड़ी समस्याओं में डाल सकता है। इसलिए आपको सावधान रहना चाहिए और बिना किसी की सही पहचान के उसकी मदद करने से पहले सोच समझ लेना चाहिए। भरोसा करना और मदद करना निश्चित रूप से सकारात्मक गुण है, लेकिन यह महत्वपूर्ण है कि आप यह जानें कि जिनकी आप मदद कर रहे हैं वे वास्तव में आपकी मदद के लायक हैं या नहीं। इसके साथ ही अगर आप किसी पर पूरी तरह से भरोसा कर रहे हैं और अपनी कमजोरियों और ताकतों का खुलासा कर रहे हैं तो यह सुनिश्चित कर लें कि वे व्यक्ति इस भरोसे के योग्य हैं। यदि आप इस बात पर ध्यान नहीं देंगे तो हो सकता है कि यह लोग आपके संकट के समय दूर हो जाएं और आपके सुख के समय आपके साथ हो, लेकिन आपके दुख के समय आपकी मदद से इनकार कर दें। इसलिए यह जरूरी है कि आपकी मदद का गलत फायदा ना उठाया जाए। इसके लिए सतर्क रहना आवश्यक है। ज्योतिष कार्यक्रम में बताई गई तीन बड़ी गल गलतियों को सुधार कर आप अपने जीवन में कई सकारात्मक बदलाव देख सकते हैं। इन सुझावों को अपना कर देखें, इससे आपको अच्छे परिणाम मिलेंगे और कोई भी समस्या आपके रास्ते में रुकावट नहीं डालेगी। हमारी ज्योतिष कार्यक्रम ग्रहों की चाल पर आधारित है और इसमें की गई भविष्यवाणियां पूरी तरह सटीक हैं। प्यारे दोस्तों, सावधान हो जाइए, कंगाली आपके पीछे पड़ने वाला है। तीन जगह से आपको निराशा से हाथ लगेगा और तीन चीजों से आपको हाथ धोना पड़ेगा। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, अब जो होगा बहुत खतरनाक होने वाला है। प्यारे दोस्तों, आपके जीवन में बहुत भयंकर सुनामी आने वाला है। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, यह दुख आप सह नहीं पाओगे। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, मंगल ग्रह में बहुत बड़ा बदलाव हो चुका है और अगले 24 घंटे के अंदर ग्रह सितारों ने बहुत बड़ा संकेत दिया है। प्यारे दोस्तों, 24 घंटे के अंदर यह बड़ा भयंकर घटना हर हाल में होकर रहेगा। इस घटना को होने से दुनिया का कोई भी ताकत रोक नहीं सकता है। प्यारे दोस्तों, आपकी बर्बादी आपकी एक छोटी सी गलती की वजह से होने वाला है। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, आपके घर में ही आपका सबसे बड़ा छुपा दुश्मन बैठा है, जो अगले 24 घंटे के अंदर बहुत बड़ा तांडव करने वाले हैं, आपके साथ बहुत बड़ा विश्वासघात करेंगे। इसलिए प्यारे दोस्तों, आपको बहुत अधिक सावधान रहने की जरूरत है। आपको बहुत ज्यादा सतर्क रहना होगा। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, आपका दुश्मन का एक एक रात से पर्दा उठने वाला है। आपका दुश्मन का सच्चाई आपके सामने खोल के रख दूंगा। लेकिन प्यारे दोस्तों, आपको कुछ विशेष बातों का ध्यान रखना होगा। कुछ विशेष सावधानी आपको रखनी होगी जो आगे इस ज्योतिष कार्यक्रम में आपको बताने वाले हैं।
प्यारे दोस्तों, अगले 24 घंटे के अंदर आपके नाम से एफआईआर भी दर्ज हो सकता है और आपको जेल की रोटियां खाना पड़ सकता है, आपको कोर्ट कचहरी का चक्कर लगाना पड़ सकता है। क्योंकि प्यारे दोस्तों, मंगल ग्रह के द्वारा एक विचित्र संकेत मिल चुका है कि अगले 24 घंटे के अंदर आपके हाथों से एक बहुत बड़ा पाप होने वाला है। जी हां प्यारे दोस्तों, जाने अनजाने में आपके हाथों बहुत बड़ा कांड होने वाला है। इसलिए प्यारे दोस्तों, अगले 24 घंटे तक आपको बहुत ज्यादा सावधान रहना होगा। अगर सावधान नहीं रहे तो जिंदगी भर आपको रोना पड़ेगा, जिंदगी भर आपको खून का आंसू बहाना पड़ेगा, जिंदगी भर आपको जेल में रहकर जेल का चक्की पीसना पड़ेगा। इसलिए प्यारे दोस्तों, अगले 24 घंटे तक आपको बहुत ज्यादा सावधान रहना, बहुत ज्यादा सतर्क रहना होगा, वरना प्यारे दोस्तों आप बहुत बड़ी मुसीबत में फंस सकते हैं। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, अगले 24 घंटे के अंदर तीन बड़ी घटना घटित होने वाला है, क्योंकि प्यारे दोस्तों, आपका दुश्मन आपके ऊपर हावी हो चुका है। आपका दुश्मन आपसे लड़ने के लिए तैयार हो चुका है। आपका दुश्मन आपको बर्बाद करने के लिए तैयार हो चुका है। दो प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, आपका इस नाम का दुश्मन पिछले कई सालों से आपके पीछे पड़ा है। इस नाम का दुश्मन आपको जान से मारना चाहता है, इसलिए इस नाम के व्यक्ति से आपको सावधान रहना होगा। इस नाम का व्यक्ति आपका सबसे बड़ा दुश्मन है और कई सालों से आपको परेशान कर रहा है। लेकिन प्यारे दोस्तों, अब आपका दुश्मन का माथा गर्म हो चुका है और अब आपका दुश्मन आपके साथ बहुत बड़ा कांड करने वाले हैं। इसीलिए प्यारे दोस्तों, आपको अपने दुश्मन से सावधान रहना होगा, आपको अपने दुश्मन से बचकर रहना होगा। प्यारे दोस्तों, अगर समय रहते आप सावधान नहीं होते हैं तो आप बहुत बड़ी मुसीबत में फंस सकते हैं। तो प्यारे दोस्तों, आखिर आपका छुपा दुश्मन कौन है? कैसे आप अपना दुश्मन को पहचान सकते हैं? किस प्रकार से आप अपना दुश्मन से निपट सकते हैं? इसके बारे में संपूर्ण जानकारी विस्तार से आपको बताने वाले हैं। इसीलिए प्यारे दोस्तों, ज्योतिष कार्यक्रम को शुरू से लेकर आखिरी तक देखना, ज्योतिष कार्यक्रम को बिल्कुल भी मिस मत करना, पूरा ज्योतिष कार्यक्रम अंत तक देखना। आज का ज्योतिष कार्यक्रम आपके लिए एवं आपके पूरे परिवार के लिए बहुत महत्वपूर्ण साबित होने वाला है। यह ज्योतिष कार्यक्रम आप लोगों के लिए रामबाण साबित होगा, इसलिए ज्योतिष कार्यक्रम पूरा आखिरी तक देखना। प्यारे दोस्तों, मुझे पता है आप अपने जीवन में बहुत ज्यादा परेशान चल रहे हैं, आप अपने जीवन में बहुत बड़ी-बड़ी समस्याओं का सामना कर रहे हैं, आप अपने जीवन में बहुत ज्यादा कष्ट झेल रहे हैं।
लेकिन प्यारे दोस्तों, अब आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, अब आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि प्यारे दोस्तों, अब आप आपका जीवन पूरी तरह से बदलने वाला है। अब आपका बंद किस्मत का ताला खुलने वाला है। आप अपने जीवन में जितना ज्यादा परेशानियों का सामना किए हैं, उतना ही ज्यादा अब आपको लाभ मिलने वाला है। प्यारे दोस्तों, चारों तरफ से आपको खुशखबरी ही खुशखबरी मिलेगा। ऐसा चमत्कार अब आपके जीवन में होने वाला है, क्योंकि प्यारे दोस्तों, ग्रह गोचर में बहुत बड़ा बदलाव हो चुका है। साथ ही प्यारे दोस्तों, आपके ऊपर धन की देवी माता लक्ष्मी प्रसन्न हो चुकी है। धन की देवी माता लक्ष्मी की कृपा से अब आपका जीवन में बदलाव होने वाला है। प्यारे दोस्तों, धन की देवी माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से आपका जीवन का सारा दुख दर्द समाप्त होने वाला है। आपका जीवन का हर एक परेशानी जड़ से खत्म होने वाला है। अब आपका जीवन पहले जैसा बिल्कुल भी नहीं रहेगा। अब आपका जीवन में खुशियों का कमल खिलेगा। ऐसा समय का निर्माण हो चुका है। लेकिन प्यारे दोस्तों, इस नाम के व्यक्ति से आपको सावधान रहना होगा। इस नाम का व्यक्ति आपका सबसे बड़ा दुश्मन है। इस नाम का व्यक्ति कभी नहीं चाहता है कि आप जीवन में आगे बढ़े। इस नाम का व्यक्ति कभी नहीं चाहता है कि आप जिंदगी में बड़ी कामयाबी हासिल करें। तो प्यारे दोस्तों, आखिर यह व्यक्ति कौन है? इस व्यक्ति का क्या नाम है? आइए जानते हैं प्यारे दोस्तों, इस व्यक्ति का नाम पी अक्षर से शुरू होता है। इस नाम का व्यक्ति ही आपका सबसे बड़ा दुश्मन है। अगर आपके जीवन में कोई ऐसा व्यक्ति है जिनका नाम पी अक्षर से शुरू होता है, तो उनसे रिश्ता नाता तोड़ लीजिए, वरना आपका पूरा जिंदगी बर्बाद हो जाएगा। अगर अपना सलामती चाहते हैं, अगर अपना परिवार को सही सलामत देखना चाहते हैं, तो इस व्यक्ति से रिश्ता तोड़ दीजिए। आपका जीवन स्वर्ग जैसा सुंदर हो जाएगा। इस बात की मैं आपको गारंटी देता हूं। एक देवी जो हमेशा आपके आसपास रहती है। हां, आप सही सुन रहे हैं, यह देवी हमेशा आपके साथ होती है और इस देवी का आशीर्वाद आपके जीवन पर है। आप शायद नहीं जानते होंगे कि यह देवी आपके साथ हर जगह मौजूद रहती है और आपसे एक खास चीज की मांग कर रही है। इस ज्योतिष कार्यक्रम में हम आपको विस्तार से बताएंगे कि यह देवी कौन है, क्यों आपके आसपास रहती हैं और वे आपसे क्या चाहती हैं। ज्योतिष कार्यक्रम को पूरा देखें, क्योंकि यह जानकारी आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। यदि आप समय रहते सावधान नहीं होते तो यह देवी नाराज हो सकती हैं, जिसका प्रभाव आपके जीवन पर नकारात्मक रूप से पड़ सकता है। अगर देवी नाराज हो गई तो आपका सब कुछ लूट सकता है, आपका घर परिवार प्रभावित हो सकता है और आपकी स्थिति दयनीय हो सकती है। पिछले बारह सालों से यह देवी आपकी सुरक्षा कर रही हैं।
उन्होंने कई बार आपको मौत के मुंह से बाहर निकाला है। जब भी आप किसी संकट में होते थे और आपको लगता था कि आप उस परेशानी से बाहर नहीं निकल सकते, तब देवी ने आपकी मदद की और आपको सुरक्षित किया। कई बार आपके जीवन में ऐसे मौके आए हैं जब दुश्मन ने, ने आप पर आक्रमण किया या जानलेवा हमला किया। आपके दुश्मन ने आपकी जान लेने की कोशिश की और आपकी संपत्ति पर कब्जा करना चाहा, लेकिन आपकी सुरक्षा में यह देवी हमेशा मौजूद रही। आपने अभी तक इस देवी को पहचान नहीं पाया, जबकि उन्होंने कई बार आपके जीवन को बचाया है और आपको संकटों से बाहर निकाला है। इस कलयुग की व्यस्तता में लोग देवी देवताओं को भूल चुके हैं और खुद को भी भूलने लगे हैं। इसलिए ज्योतिष कार्यक्रम को ध्यानपूर्वक देख और जाने कि आप इस देवी की अपेक्षाओं को पूरा कैसे कर सकते हैं, ताकि आप उनकी नाराजगी से बच सकें और जीवन में सुख समृद्धि बनाए रख सकें। प्यारे दोस्तों, इस व्यस्त और भाग्य दौड़ भरी जिंदगी में आप शायद अपने घर परिवार और अपने जीवन को एक जाल में फंसा चुके हैं, जिससे बहुत सी चीजें आपके सामने होते हुए भी आप देख नहीं पाते। इस स्थिति में अनजाने में आप एक बड़ा पाप कर रहे हैं और इस देवी का अपमान कर रहे हैं। यह देवी बार बार आपको मौके दे रही है और आपके दुश्मनों से भी आपकी रक्षा कर रही है। जब भी आपके ऊपर कोई बड़ी विपत्ति आती है, यह देवी आपकी मदद के लिए आती है और आपको संकट से निकालती है। लेकिन अगर आपने अब तक इस देवी को नहीं पहचाना तो यह देवी नाराज हो सकती हैं और आपको छोड़ सकती हैं। आपको पता है कि आपके पास कई दुश्मन हैं और वे यही चाहते हैं कि यह देवी आपकी रक्षा करना बंद कर दे। अगर ऐसा हुआ तो आपके दुश्मन आपको नुकसान पहुंचा सकते हैं, आपके परिवार को कंगाल बना सकते हैं और आपकी संपत्ति पर कब्जा कर सकते हैं। इसलिए जानना बहुत जरूरी है कि यह देवी कौन है और क्यों आपके पास रहती हैं। पिछली जिंदगी में आपने बहुत अच्छे कर्म किए थे और 11 साल तक भगवान भोलेनाथ की तपस्या की थी, जिससे माता पार्वती आपके जीवन में बनी रहती हैं और आपकी रक्षा करती हैं। माता पार्वती ही हैं जो आपकी जान की सुरक्षा कर रही हैं और आपके सभी संकटों से आपको बचा रही हैं। यदि आप चाहेंगे कि माता पार्वती हमेशा आपके साथ बनी रहे और आपकी सुरक्षा करती रहे, तो आपको हर दिन महादेव के मंदिर जाकर माता पार्वती की पूजा करनी होगी और शिवलिंग पर दूध अभिषेक करना होगा। इससे माता पार्वती हमेशा आपके साथ रहेंगी और आपकी परेशानियों को दूर करेंगी। देवी की कृपा से आप जीवन में बड़ी सफलताएं प्राप्त करेंगे। आपका जीवन सुखमय और स्वर्ग जैसा होगा। आपके जीवन में कोई भी समस्या नहीं रहेगी। यह मैं आपको पूरी तरह से गारंटी देता हूं प्यारे दोस्तों।
अगले 24 घंटे के भीतर आपकी कुंडली में एक ऐसा शुभ योग्य बनने वाला है जो आपके जीवन में बड़े बदलाव लाएगा। हां, आपने सही सुना, आपके जीवन में कई सकारात्मक बदलाव होंगे। यह भविष्यवाणी ग्रह गोचर पर आधारित है और पूरी तरह से सटीक है, इसलिए इसे हल्के में ना ले। इस ज्योतिष कार्यक्रम के माध्यम से मैं आपको आपके जीवन की पूरी तस्वीर दिखाने वाला हूं। मुझे पता है कि आप पिछले समय में कई समस्याओं का सामना कर चुके हैं और अभी भी परेशान हैं। अक्सर ऐसा होता है कि आप जब भी कोई नया काम शुरू करते हैं वह सफल नहीं होता और बीच में ही रुक जाता है। कई बार आपके काम में रुकावटें आती हैं जिससे आपके व्यवसाय में ठपाव आ जाता है और अंततः वह बंद हो जाता है। अगर आप किसी से उधार लेते हैं तो उस उधारी को चुकाना आपके लिए मुश्किल हो जाता है और इस वजह से आपको लोगों से उधार भी नहीं मिलता। चारों ओर से अंधेरा छा गया है और आपके रिश्ते भी खराब हो चुके हैं। लेकिन अगर आप इस ज्योतिष कार्यक्रम को पूरा देख लेंगे तो आपके जीवन की समस्याएं समाप्त हो जाएंगी। यह ज्योतिष कार्यक्रम आपके जीवन के दुखों और परेशानियों को दूर कर देगा। जानिए कि आपके जीवन में इतनी समस्याएं क्यों हैं और आपने कौन सा गलत कार्य किया है जिसका परिणाम आपको भुगतना पड़ रहा है। अगर आपने अभी तक इस ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक नहीं किया है तो कृपया इसे लाइक करें और कमेंट बॉक्स में सच्चे श्रद्धा भाव से हर हर महादेव, जय बाबा भोलेनाथ और जय बागेश्वर धाम सरकार अवश्य लिखें। यह एक महत्वपूर्ण मौका है जिसे पहचान कर आप अपने किस्मत को बदल सकते हैं। इस अवसर को हाथ से जाने मत दें, वरना जीवन भर पछताना पड़ेगा। यह ज्योतिष कार्यक्रम आपके लिए एक वरदान की तरह है। इसे देखकर आपके जीवन में खुशहाली आएगी और आपके सारे दुख समाप्त हो जाएंगे। प्यारे दोस्तों, इस ज्योतिष कार्यक्रम में ऐसी महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है जिसे सुनकर मैं पूरी तरह से विश्वास के साथ कह सकता हूं कि आपका भाग्य चमक उठेगा। अगले 24 घंटे के भीतर आपकी किस्मत का पासा पलटे और आपको जीवन की सभी खुशियां मिलेंगी। आपके नाम की चर्चा हर जगह होगी और हर स्थान पर आपकी सफलता की बात होगी। अब आपको असली सुख का अनुभव होगा और आप जानेंगे कि वास्तविक खुशी का आनंद कैसे लिया जाता है। आपको पूरी तरह से इस बात की गारंटी देता हूं, आपके जीवन की सभी समस्याएं समाप्त हो जाएंगी, बशर्ते आप इस ज्योतिष कार्यक्रम को अंत तक देखें। यह ज्योतिष कार्यक्रम आपके किस्मत के द्वार को खोल देगा और आपकी सफलता की कुंजी प्रदान करेगा। हालांकि एक महत्वपूर्ण बात का ध्यान रखें, जीवन में कभी भी किसी को अपमानित मत करें।
आपकी कुंडली में यह लिखा है कि जो लोग आपके साथ गलत व्यवहार करते हैं या आपका मजाक उड़ाते हैं, आप भी उनके साथ ऐसा ही व्यवहार करेंगे। लेकिन आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। यदि आप भी उसी तरह का व्यवहार करते हैं तो आप और वह व्यक्ति में कोई अंतर नहीं रहेगा। यदि कोई आपके साथ गलत कर रहा है तो भगवान से प्रार्थना करें कि वे उसे सजा दें, बदला लेने की कोशिश ना करें। लेकिन अगर कोई आपके साथ शारीरिक रूप से हमला करता है तो आपको अपनी रक्षा करनी होगी और खुद से ही लड़ना होगा। इस बात का ध्यान रखें कि दुनिया में सब लोग अपने नहीं होते और मुसीबत के समय ही यह पता चलता है कि कौन आपके साथ है। जो लोग हमेशा आपके साथ खड़े रहते हैं वही आपके सच्चे साथी होते हैं। इसलिए उनके साथ हमेशा खड़ा रहे और उनकी मदद करें। यह समझदारी से काम लें और कभी भी अपने साथी लोगों की कीमत ना भूलें। जानकारी के मुताबिक आपके जीवन में अगले 24 घंटे के भीतर तीन बड़ी और भयानक घटनाएं घटित हो सकती हैं। ये घटनाएं इतनी गंभीर होंगी कि आपके सामने बहुत बड़ा संकट खड़ा होगा। दुश्मनों का सर्वनाश निश्चित है और कोई भी उन्हें बचा नहीं सकेगा। आपको सचेत रहना होगा, क्योंकि अगर समय रहते सतर्क नहीं हुए तो बहुत बड़ी मुसीबत में पड़ सकते हैं। आपकी स्थिति बहुत जल्द बदलने वाली है और यह परिवर्तन इतना बड़ा होगा कि आपको विश्वास ही नहीं होगा। अचानक आपको 440 वोल्ट का झटका लग सकता है और यह घटना आपके सामने घटित होगी। ग्रहों के गोचर से साफ संकेत मिल रहे हैं कि अगले 24 घंटे में आपके साथ ऐसा भयानक अनर्थ होने वाला है जिसे आप जिंदगी भर नहीं भूल पाएंगे। पाप का घड़ा भर चुका है और आपके कर्मों का हिसाब पूरा होने वाला है। हालांकि चिंता की कोई बात नहीं है, क्योंकि पिछले जन्मों में आपने बहुत पुण्य किए हैं। इस पुण्य के फल स्वरूप इस जीवन में आपको 12 करोड़ का खजाना मिल सकता है, जिससे आपकी धन धन संपत्ति में अभूतपूर्व वृद्धि होगी। अब आपके पास धन की कोई कमी नहीं रहेगी और आप जो चाहेंगे वह सब प्राप्त कर सकेंगे। इस चमत्कारी घटना से आपका जीवन पूरी तरह बदल जाएगा और आपकी किस्मत के द्वार खुल जाएंगे। सिर्फ 24 घंटे में आपकी किस्मत पर चार चांद लगेंगे और आपकी खुशियां दोगुनी हो जाएंगी। ज्योतिष कार्यक्रम को पूरा देखना ना भूलें ताकि आप इस अवसर का पूरा लाभ उठा सकें। प्यारे दोस्तों, आपने अपने जीवन में काफी संघर्ष और कठिनाइयों का सामना किया है, लेकिन अब समय बदल चुका है। अब आप एक राजसी जीवन जीने वाले हैं और मैं इसके लिए पूरी तरह से आश्वस्त हूं। आपको जानकर हैरानी होगी कि 11 देवी देवता आपके ऊपर मेहरबान हो चुके हैं और उनके आशीर्वाद से आपकी कुंडली में बड़े परिवर्तन होने वाले हैं। इसके परिणाम स्वरूप आप अपने मोहल्ले के सबसे अमीर और शक्तिशाली इंसान बन सकते हैं।
ज्योतिष कार्यक्रम को पूरी तरह से देखें, क्योंकि इसमें आपके लिए एक महत्वपूर्ण संदेश छिपा हुआ है। आपको खुशखबरी मिलने वाली है और जिस चीज के लिए आप सालों से तरस रहे थे वह एक झटके में प्राप्त होगी। हालांकि कुछ विशेष बातों का ध्यान रखना होगा और दो महत्वपूर्ण गलतियों से बचना होगा, जिनके बारे में ज्योतिष कार्यक्रम में विस्तार से बताया जाएगा। जैसा कि हम सभी जानते हैं, जीवन में अच्छे कर्म और पुण्य के कार्य हमें खुशहाली प्रदान करते हैं, जबकि गलत कार्य दुख और कष्ट को आमंत्रित करते हैं। शास्त्रों के अनुसार मीट और मछली का सेवन नहीं करना चाहिए, फिर भी बहुत से लोग ऐसा करते हैं जो गलत है। इसी तरह कुछ लोग शराब पीकर मंदिर में जाते हैं, जो भी शास्त्रों के खिलाफ है। ऐसा करने से जीवन में परेशानियां उत्पन्न होती हैं, इसलिए मीट मछली का सेवन और शराब पीकर मंदिर में जाने की आदत को छोड़ दें। इस बदलाव के साथ आपके जीवन में सकारात्मक परिवर्तन शुरू हो जाए और आप धीरे धीरे सफलता की ओर बढ़ेंगे। आपकी सारी परेशानियां समाप्त होंगी और आपको एक नई शुरुआत मिलेगी। प्यारे दोस्तों, आपको बहुत बहुत बधाई हो। स्वर्ग का दरवाजा आपके लिए खुल चुका है और अब आपको बहुत बड़ी सफलता मिलने वाली है। यह इतनी बड़ी कामयाबी होगी कि आपको 100 किलो मिठाई बांट पड़ेगी, इसलिए तुरंत 100 किलो मिठाई का ऑर्डर दें, क्योंकि अब बिना मेहनत का फल आपको मिलने वाला है। इतनी बड़ी कामयाबी मिलने वाली है कि दुनिया के लोग चकित रह जाएंगे। आपके दुश्मनों के घर में अब खून की नदियां बहने वाली हैं, क्योंकि उन्हें उनके पापों की सजा मिलने वाली है। आपके परिवार में भी बहुत बड़ा बदलाव आने वाला है, क्योंकि आपके दुश्मन ने बहुत गलत काम किए हैं और अब उसे उसकी सजा मिलेगी। आने वाले अगले 24 घंटे के भीतर आप राजा बनने वाले हैं और मैं इस की गारंटी देता हूं। इस बदलाव के बारे में पूरी जानकारी जानने के लिए ज्योतिष कार्यक्रम को शुरू से लेकर अंत तक देखें। यह ज्योतिष कार्यक्रम आपके जीवन को पूरी तरह बदल देगा, इसलिए इसे बिल्कुल भी मिस ना करें। आपकी सफलता इतनी बड़ी होगी कि आपके दुश्मन आपके पैरों में गिर पड़ेंगे। उन्होंने बहुत मनमानी की है, लेकिन अब उनके दिन पूरे हो चुके हैं। दुश्मन के साथ तीन बड़ी और विचित्र घटनाएं होने वाली हैं और इसके साथ ही आपको बहुत बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है। साथ ही एक देवता आपके घर में आते रहते हैं। इस देवता के बारे में पूरी जानकारी जानने के लिए ज्योतिष कार्यक्रम देखें। अगले 24 घंटे में आपके घर में खुशियों की एक बड़ी सुनामी आने वाली है, जिससे आपका पूरा परिवार खुशी से झूम उठेगा। अंत में अगर आपने अभी तक ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक नहीं किया है तो कृपया इसे जरूर लाइक करें। ज्योतिष कार्यक्रम को पूरी तरह देखें और अपने जीवन की इस बड़ी खुशखबरी का लाभ उठाएं। प्यारे दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें कर, और यदि आप भगवान भोलेनाथ के सच्चे भक्त हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जरूर लिखें।
महादेव जी के आशीर्वाद से आपके सभी सपने साकार होंगे। आपको बता दें कि कल आपके घर में दो बड़ी शक्तियों का आगमन होने वाला है। ये दोनों शक्तियां मिलकर आपको धन से परिपूर्ण कर देंगी और आपको करोड़पति बना देंगी। आपकी किस्मत अब चमकने वाली है। आपके जीवन में अगले 24 घंटे के भीतर 5 बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है, क्योंकि यह शक्तियां आपके ऊपर मेहरबान हो चुकी हैं। वे आपके किस्मत के द्वार खोल देंगी और आपको इतनी बड़ी सफलता मिलेगी कि आपके पड़ोसी भी हैरान रह जाएंगे। इतना धन आएगा कि आप 7 जन्मों तक भी खा सकेंगे और धन की कोई कमी नहीं होगी। इसके अलावा अगले 24 घंटे में आपके जीवन में एक सुंदर स्त्री का आगमन होगा। इस स्त्री का साथ कभी मत छोड़िए, क्योंकि जब तक वह आपके जीवन में रहेगी आपके पास धन और संपत्ति की कोई कमी नहीं होगी। यदि आपके जीवन में किसी प्रकार की परेशानी चल रही है और तो वह भी समाप्त हो जाएगी। भगवान कुबेर महाराज आपके कुंडली में विराजमान रहेंगे, जिससे अगले 24 घंटे आपके लिए विशेष रूप से शुभ रहेंगे। इस समय के दौरान आपको एक कीमती वस्तु प्राप्त होगी जो हीरे मोती से भी मूल्यवान होगी। खुद बजरंग बली ने आदेश दिया है कि यह कीमती वस्तु आपको हर हाल में मिले और आपकी जिंदगी बदल जाए। आप एक आम व्यक्ति से करोड़पति बन जाएंगे। इसलिए ज्योतिष कार्यक्रम की शुरुआत में हमने कहा था कि आपको 100 किलो मिठाई बांट पड़ेगी, क्योंकि इतनी बड़ी खुशखबरी मिलने पर आमतौर पर लोग अपने गांव मोहल्ले में मिठाई बांटते हैं। इसलिए ज्योतिष कार्यक्रम को पूरा देखें और इस अद्भुत समय का पूरा लाभ उठाएं। दुश्मन की हालत कुत्ते जैसी हो जा जाएगी। जी हां प्यारे दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। जो जैसा कर्म करता है उसे वैसा ही फल मिलता है। अब दुश्मन का सत्यानाश होने वाला है। प्यारे दोस्तों, सारा खेल किस्मत का है। अभी तक आपका दुश्मन ने आपको बहुत रुलाया है, लेकिन अब दुश्मन खुद रोने वाला है। अब दुश्मन खून का आंसू रोएगा। ऐसा भयंकर घटना दुश्मन के साथ होने वाला है। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, जहां एक तरफ दुश्मन के साथ बहुत बड़ा और भयंकर घटना होने वाला है, वहीं दूस, दूसरी तरफ आपके साथ बहुत बड़ा चमत्कार होने वाला है और बहुत बड़ी खुशखबरी आपको मिलने वाला है। इसलिए प्यारे दोस्तों, ज्योतिष कार्यक्रम को शुरू से लेकर आखिरी तक देखना। प्यारे दोस्तों, ज्योतिष कार्यक्रम को बिल्कुल भी मिस मत करना, वरना प्यारे दोस्तों जिंदगी भर रोते रहोगे। प्यारे दोस्तों, आज का ज्योतिष कार्यक्रम आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण, क्योंकि प्यारे दोस्तों आज इस ज्योतिष कार्यक्रम में जो महत्वपूर्ण जानकारी आपको देने वाले हैं उससे आपका जीवन बदल जाएगा। प्यारे दोस्तों, सच्चाई सुनकर आपका होश उड़ जाएगा। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, आपका कुंडली में एक बहुत बड़ा अद्भुत ग्रह का निर्माण हो चुका। इसलिए प्यारे दोस्तों, अगले 24 घंटे के अंदर आपको बहुत बड़ी और भयानक खुशखबरी मिलने वाला है। जी हां प्यारे दोस्तों, इतनी बड़ी खुशखबरी मिलेगी कि पूरा घर परिवार खुशी से नाचने लगेंगे।
जी हां प्यारे दोस्तों, पूरा परिवार आपका झूमने लगेगा। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, अगले 24 घंटे के अंदर आपके जीवन में कुछ ऐसा बदलाव होने वाला है, कुछ ऐसा चमत्कार होने वाला है जिसे देखकर आपका दुश्मन भी ताली बजाएंगे। लेकिन प्यारे दोस्तों, अगले 24 घंटे तक आपको बहुत ज्यादा सावधान रहना होगा, बहुत ज्यादा आपको सतर्क रहना होगा। और हां, यह एक गलती आपको बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि प्यारे दोस्तों, यह एक गलती आपका पूरा जीवन बर्बाद कर सकता है। यह एक गलती आपका पूरा घर परिवार को रोड पर ले आएगा। इसीलिए प्यारे दोस्तों, समय रहते सावधान हो जाइए और अपना परिवार को सही सलामत दे देखना चाहते हैं। अगर आप चाहते हैं आपके परिवार के ऊपर किसी भी प्रकार की कोई परेशानी न आए तो आप इस ज्योतिष कार्यक्रम को शुरू से लेकर आखिरी तक देखें। इस ज्योतिष कार्यक्रम में संपूर्ण जानकारी विस्तार से आपको बताने वाले हैं कि आखिर आपको कौन-कौन सी गलती करने से बचना है और कौन-कौन सी विशेष बातों का आपको ध्यान रखना है, कौन-कौन सी सावधानी बरतनी है। संपूर्ण जानकारी आपको इस ज्योतिष कार्यक्रम में बताएंगे। लेकिन सबसे पहले मैं आप लोगों से दोनों हाथ जोड़कर विनती करता हूं, अगर अभी तक आप लोग इस ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक नहीं किए हैं तो इस ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक करें और नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में सच्चे श्रद्धा भाव से हर हर महादेव जय बाबा भोलेनाथ अवश्य लिखें। बाबा भोलेनाथ का विशेष कृपा आपके पूरे परिवार के ऊपर बना रहेगा। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, अगले 24 घंटे के अंदर देवी मां भद्रकाली आपके घर आएगी। जी हां प्यारे दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। 24 घंटे घंटे के अंदर देवी मां भद्रकाली आपके घर आएगी और आपको करोड़पति बनाएगा। साथ ही प्यारे दोस्तों, जो दुश्मन आपको परेशान करता था, जो दुश्मन आपकी तरक्की देखकर सहन नहीं कर पाता थे, उसके साथ बहुत बड़ा घटना घटित होने वाला है। क्योंकि प्यारे दोस्तों, देवी मां भद्रकाली की गुस्सा फूट चुकी है। देवी मां भद्रकाली आपके दुश्मन से बहुत ज्यादा परेशान हो चुकी है। देवी मां भद्रकाली ने आपका दुश्मन को कई बार चेतावनी दिया है कि कोई भी गलत काम ना करें, लेकिन फिर भी आपका दुश्मन ने कई बार गलत काम कर चुका है। इसीलिए प्यारे दोस्तों, अब आपका दुश्मन को देवी मां भद्रकाली से कोई नहीं बचा सकता है। देवी मां भद्रकाली अब बहुत गुस्से में है और इसीलिए अब दुश्मन को कोई नहीं बचा सकता है। अब दुश्मन के साथ बहुत बड़ा बड़ा कांड होने वाला है, दुश्मन के साथ बहुत बड़ा बड़ा हादसा होने वाला है। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, दुश्मन के साथ जो बड़ा भयंकर घटना होने वाला है, इसे 7 जन्मों तक आपका दुश्मन भूल नहीं पाएगा।
प्यारे दोस्तों, अगले 24 घंटे के अंदर आपको बहुत बड़ी खुशखबरी मिलने वाला है। आपको एक झटके में बहुत बड़ी खुशखबरी प्राप्त होने वाला है। प्यारे दोस्तों, मुझे पता है आप अपने जीवन में बहुत ज्यादा परेशान थे, पैसों को लेकर आप अपने जीवन में बहुत ज्यादा चिंतित हैं, लेकिन अगले 24 घंटे के अंदर आपके जीवन में एक ऐसा बदलाव होने वाला है कि जिंदगी भर आप याद रखोगे। जी हां प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, आप अपने जीवन में जितना ज्यादा दुख तकलीफ झेले हैं उतना ही ज्यादा अब आपको लाभ की प्राप्ति होने वाला है। जी हां प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, संसार की सारी खुशियां अब आपको मिलने वाला है। ऐसा कुंडली में योग बन चुका है। प्यारे दोस्तों, अगले 24 घंटे के अंदर यह एक देवता आपके घर में दस्तक देने वाले हैं। जी हां प्यारे दोस्तों, 24 घंटे के अंदर यह देवता आपके घर में प्रवेश करेंगे और आपका जिंदगी में बहुत बड़ा चमत्कार करेंगे। जी हां प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, इस देवता के आशीर्वाद से आपके घर में दौलत की बरसात होगी। आपका पूरा घर पैसों से भर जाएगा। बस अगले 24 घंटे के अंदर यह एक काम कर लो। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, यह एक काम कर लेने से आपका बंद किस्मत का ताला खुल जाएगा। चारों तरफ से आपको खुशखबरी ही खुशखबरी मिलेगा। आप जिस भी क्षेत्र में अपना हाथ डालेंगे उसमें आपको मुनाफा होगा, उसमें आपको लाभ होगा। आपको किसी भी क्षेत्र में किसी भी प्रकार की समस्या नहीं होगा। ऐसा चमत्कार आपके साथ होने वाला है। जिस चीज पर आप हाथ रख देंगे वह चीज आपका हो जाएगा। इस बात की मैं आपको गारंटी देता हूं प्यारे दोस्तों, अगले 24 घंटों में खून की नदियां बहने वाली हैं और आप सही सुन रहे हैं। यह एक बड़ी और विचित्र घटना होने वाली है। इस ज्योतिष कार्यक्रम में हम आपको बहुत गंभीर और महत्वपूर्ण जानकारी देने वाले हैं, जिसे सुनकर आपकी किस्मत बदल सकती है। इस ज्योतिष कार्यक्रम को शुरू से अंत तक देखें, क्योंकि हम आपको कुछ ऐसा बताएंगे जो आपके जीवन को पूरी तरह से बदल सकता है। हमारी भविष्यवाणियां ग्रह पर आधारित होती हैं और अब तक कभी गलत साबित नहीं हुई हैं। यदि आप इस ज्योतिष कार्यक्रम को पूरा देखते हैं तो हम आपको गारंटी देते हैं कि आपकी गरीबी दूर हो जाएगी और आपकी जिंदगी में खुशहाली और धन की बहार आ जाएगी। अगले 24 घंटों में देवों के देव महादेव जी के आशीर्वाद से आपके जीवन में बड़ा बदलाव आने वाला है। आपके सारे दुख और समस्याएं समाप्त हो जाएंगी। आपको ध्यान देना होगा कि आपके जीवन में एक महिला आपके पीछे पड़ी हुई है और इसके बारे में महत्वपूर्ण जानकारी ज्योतिष कार्यक्रम में दी जाएगी। इस ज्योतिष कार्यक्रम को पूरा देखें, अन्यथा आप बाद में पछताएंगे। प्यारे दोस्तों, अब हम एक बहुत ही गंभीर विषय पर चर्चा करेंगे। एक महिला ने अपनी सारी सीमाएं पार कर दी हैं और अब हम चुप नहीं रह सकते। इस महिला की वास्तविकता और उसकी काली चिट्ठी को हम आपके सामने लाकर रखेंगे।
यह बात कड़वी है, लेकिन सच्चाई यह है कि यह महिला आपकी अपनी ही है, जिसे आप आंख मुंह कर भरोसा करते हैं, लेकिन उसने आपके खिलाफ एक जानलेवा योजना बनाई है। उसने एक तांत्रिक बाबा से मिलकर आपके खिलाफ जादू टोना करवाया है ताकि आपको रास्ते से हटा सके। पहले भी इस महिला ने कई बार आपको जान से मारने की कोशिश की है, लेकिन भगवान श्री राम ने हमेशा आपकी रक्षा की है। श्री राम का आशीर्वाद आपके साथ है और यही वजह है कि अब तक आपको कोई बड़ा नुकसान नहीं हुआ है। आप बहुत भाग्यशाली हैं कि श्री राम का आशीर्वाद आप आपके जीवन में बना हुआ है। अब आपको करोड़ों की संपत्ति मिलने वाली है, लेकिन इस महिला से आपको दूर रहना होगा। अगर आपके जीवन में कोई महिला है जिसका नाम पी अक्षर से शुरू होता है तो उससे दूरी बना ले, क्योंकि यह आपकी कट्टर दुश्मन है। अगले 24 घंटों में धन की देवी माता लक्ष्मी आपके घर में प्रवेश करने वाली हैं। माता लक्ष्मी की कृपा से आपके घर में धन की वर्षा होगी और आप अमीर बन जाएंगे। यह एक बड़ी खुशखबरी है। इसीलिए पूरे गांव या मोहल्ले में मिठाई बांटे और लोगों को खुशी का एहसास कराएं। सिर्फ 24 घंटे का इंतजार करें, फिर आपके जीवन में गरीबी का नामो निशान नहीं रहेगा। आपके परिवार की खुशी दोगुनी हो जाएगी और आप धन से भरपूर हो जाएंगे। यह चमत्कार धन की देवी माता लक्ष्मी की कृपा से आपके जीवन में होने वाला है।